हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Ashish MotoHub में। आज हम बात करने वाले हैं mid size SUV segment की Kia seltos के बारे में, जो सीधे कंपटीशन देती है Hyundai Creta, Grand Vitara, Tata Harrier, Skoda Kushaq जैसी गाड़ियों को। स्टार्टिंग प्राइस की बात की जाए तो दस लाख नब्बे हज़ार एक्स शोरूम से इसका बेस वेरिएंट स्टार्ट होता है और टॉप चला जाता है बीस लाख पैंतीस हज़ार एक्स शोरूम तक। अभी आपके सामने मोस्ट डिमांडिंग सबसे बेस HTE variant खड़ा हुआ है, इसको लोग लेके बाहर से मॉडिफाई करवाते हैं। तो आज इसी के बारे में हम कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कलर चॉइसेस की। तो अभी आप देख रहे हैं इसके व्हाइट कलर को, जो कि सबसे प्यारा लगता है। इसके अलावा सिल्वर, ब्लैक की बहुत सारी कलर चॉइसेस आपको देखने को मिल जाती हैं इस Kia seltos के अंदर। इस बेस वेरिएंट के अंदर आपको standard six airbag, fully digital cluster, सोलह इंच के स्टील व्हील्स, प्रोजेक्टर हेडलैम्प जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। टॉप में जाएंगे तो और भी आपको एडिशनल फीचर देखने को मिलते हैं। ऐसे कुछ आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग की मिलेगी, जो कि देखने में काफ़ी प्रीमियम लगती है। तीन बटन मिलेंगे, लॉक, अनलॉक और बूट अनलॉक करने का। फ्लिप की रहती है और सेंटर में आपको मिलती है किया की ब्रांडिंग। एंड जो दूसरी सेकेंडरी की है वो भी सेम आपको रिमोट सेंटर लॉकिंग की दी जाएगी। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर के अंदर। तो सेंटर में आपको किया की ब्रांडिंग, यहाँ पे मैट फिनिश में ग्रिल, ऊपर आपको यहाँ पे सिल्वर इंसर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। टाइगर नोज ग्रिल है, जिसकी वजह से इसके लुक्स जो है काफ़ी इनहेंस हो जाते हैं। टॉप एंड वेरिएंट के अंदर आपको 360 डिग्री कैमरा, Adas जैसे सेफ्टी फीचर्स भी मिलते हैं। हेडलैम्प्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं, जिनका थ्रू आपको हेलोजन में ही मिलेगा। ऊपर टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट है। नीचे बढ़ेंगे तो कोई फॉग लैम्प्स नहीं आते इस वाले वेरिएंट के अंदर। बाकी कोई डीआरएल आपको नहीं मिलने वाले बेस वेरिएंट के अंदर। 190 मिलीमीटर का है ग्राउंड क्लियरेंस, नीचे आपको दी जाती है सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट। बोनट पर देखेंगे तो काफ़ी कट्स एंड क्रीजेस हैं। यहाँ पे डुअल वाइपर विद वॉशर का सेटअप। अगर रूफ की बात की जाए तो पीछे की तरफ आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है, कोई रूफ रेस ऑफर नहीं किए गए इस वाले वेरिएंट के अंदर। साइड से देख लीजिए, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नजर आने वाले हैं। डायमेंशंस की बात की जाए तो तैंतालीस सौ पैंसठ एम एम लेंथ है, अट्ठारह सौ एम एम इसकी विड्थ है और सोलह सौ पैंतालीस एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको 16 इंच के स्टील व्हील दिए जा रहे हैं व्हील कवर्स के साथ में। किया की ब्रांडिंग, किया का लोगो भी आपको सेंटर में देखने को मिलता है। इतना कुछ सस्पेंशन का ट्रेवल आपको मिलेगा। एंड ये इसके व्हील कवर्स आप देख लीजिए, किया की ब्रांडिंग है। गुड ईयर के आपको टायर्स मिलते हैं, दो सौ पाँच पैंसठ आर सोलह का मिल जाएगा सेक्शन। टॉप में जाएंगे तो वहाँ पे आपको 17 इंच के एलॉयज ऑफर किए जाएंगे। ऊपर आपको क्लैडिंग वगैरह मिलती है, साइड में भी क्लैडिंग है। एंड गाड़ी का जो व्हील बेस है वो है छब्बीस सौ दस एम एम का। फेंडर पे आपको मिलती है टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट। आउटसाइड मिरर्स की बात की जाए तो आपको manually adjustable and manually foldable मिलेंगे। अंदर आपको लीवर सब मिलता है इनको एडजस्ट करने के लिए। ए पिलर, बी पिलर सब आपको ब्लैक फिनिश में मिलेगा। प्लेन रूफ है, कोई रूफ लेस नहीं मिलेंगे आपको। एंड ये रहा इसके भाई बॉडी कलर्ड डोर हैंडल्स। और ये देख लो भाई इसका फ्रंट डैशबोर्ड, यहाँ पे आपको टच इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिलता है, वो आपको बाहर से लगवाना पड़ेगा।
And all four disc brake आपको मिलती हैं Kia seltos के अंदर, ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। यहाँ से डलवाएंगे आप पेट्रोल और डीजल एंड 50 लीटर की मिल जाती है टैंक कैपेसिटी। अभी आपके सामने डीजल वेरिएंट ही खड़ा हुआ है। अब आ जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल की तरफ। तो रियर से देख लीजिए कनेक्टिंग टेल लैंप्स आपको मिलते हैं, लेकिन इस वाले वेरिएंट में ये पूरे बूट पे नहीं चलते, साइड में ही सिर्फ चलते हुए मिलेंगे, जिसकी वजह से लुक्स काफ़ी इनहेंस हो जाते हैं। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिलता है, हाई माउंट स्टॉप लैंप है, कोई डिफॉगर कोई वाइपर आपको नहीं मिलेगा इस वाले वेरिएंट के अंदर। सेंटर में किया की ब्रांडिंग है। ऐसे कुछ आपको कनेक्टिंग टेल लैंप्स ऑफर किए जा रहे हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाएगी। नीचे Seltos की बैजिंग है, चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स हैं, रिफ्लेक्टर्स है, रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट, नीचे सिल्वर फिनिश में स्किड प्लेट, 190 मिलीमीटर का एक ग्राउंड क्लियरेंस। बाकी कोई कैमरा जाहिर सी बात है नहीं मिलने वाला है, बिकॉज यहाँ पे आपको कोई टच इंफोटेनमेंट सिस्टम नहीं मिल रहा है। यहाँ से इस डोर को ओपन करेंगे। अगर स्पेस की बात की जाए तो इसके अंदर आपको मिलता है चार सौ सैंतालीस लीटर का बूट स्पेस, मतलब अच्छा खासा स्पेस है, लेकिन कोई भी पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलेगी। अगर नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको मिलता है स्पेयर व्हील, टूल किट वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे रखी हुई मिल जाती है। बाकी पार्सल ट्रे लगवाने का भी कोई ऑप्शन नहीं दिए गए, तो आप इसमें बाद में भी लगवा नहीं सकते हैं। अब चलिए इसके बूट को करते हैं बंद और चलते हैं इसके रियर सीट्स की तरफ। Rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से देखते हैं। तो भाई साइड से देख लो, ऐसे कुछ आपको यहाँ पे लुक्स नज़र आने वाले हैं। वारंटी की बात की जाए तो तीन साल और अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी मिलती है आपको किया की तरफ से। ये इसके डोर हैंडल्स। अगर इसके डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलेगा, पूरा ब्लैक फिनिश में है। एंड यहाँ पे सबसे खास बात क्या है कि बेस वेरिएंट में भी आपको विंडो कर्टेन्स दिए जा रहे हैं, मतलब धूप वगैरह लगे तो आप इनको लगा सकते हो। नीचे देखेंगे तो यहाँ पे डोर ओपनर, पाउंडर के कंट्रोल्स, स्पीकर के लिए जगह, नीचे आपको बॉटल होल्डर दिया जाता है। रियर कैबिन में इतना कुछ लेग रूम और अंदर देखेंगे हेडरूम अभी तो ये देख लीजिए इतना कुछ आपको मिलेगा हेडरूम, दो दो हेडरेस्ट हैं जिनको आप एडजस्ट नहीं कर पाओगे। तो आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं। तो आगे वाली सीट मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर ली है। मेरी हाइट पाँच फुट आठ इंच है। स्पेस आप देख लीजिए, knee room, leg room, under thigh support भी आपको काफ़ी बढ़िया सा देखने को मिलता है। सेंटर में आपको रियर एसी वेंट्स मिलेंगे। यहाँ पे कुछ स्पेस, दो टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट, दो दो हेडरेस्ट जो कि एडजस्टेबल नहीं रहने वाले हैं। ऊपर आपको मिलता है ग्रैब हैंडल, यहाँ पे मिलती है आपको रूफ लाइट जो कि हेलोजन में रहने वाली है। फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा डार्क फिनिश में देखने को मिल जाता है। सिर्फ एक चीज़ की कमी है, वो है टच इंफोटेनमेंट सिस्टम। अब चलिए बैठ के आगे से कवर करेंगे ये सारी चीज़ें हम। तो इस डोर को करते हैं क्लोज और ये रहा इसके body colour door handles. Top में जाएंगे तो वहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं। डोर ट्रिम की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको मिलता है, पूरा ब्लैक फिनिश में है, देखने में काफ़ी प्रीमियम लग रहा है। बाकी ऊपर देखेंगे तो ये वायरिंग के कंट्रोल्स मैनुअल, यहाँ पे डोर ओपनर, लॉक अनलॉक के बटन, यहाँ पे पाउंडर के कंट्रोल्स, यहाँ पे स्पीकर के लिए कुछ स्पेस, ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड।
एंड ये रही इसकी की जिसको हम लगा देते हैं यहाँ पे। यहाँ पे देखोगे तो ट्रैक्शन और हेडलाइट लेवलर जैसे बटन मिल जाएंगे। यहाँ पे manual A B C pedals, bonnet आप यहाँ से खोल सकते हो। नीचे आपको फ्यूल कैप ओपनर मिलेगा। यहाँ से हाइट यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं उनको आप एडजस्ट कर पाओगे। आप चलिए अंदर बैठ के देखते हैं। तो सबसे पहले क्लोज करते हैं डोर को। तो फ्रंट ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा कुछ आपको नज़ारा यहाँ पे दिखने वाला है। क्लस्टर देख लो भाई कितना सुंदर लग रहा है। यहाँ पे जो स्टीयरिंग मिलता है उसमें आपको सिर्फ एम आई डी के कंट्रोल ही देखने को मिलेंगे। आप चलिए गाड़ी का इग्निशन ऑन करते हैं और आपको दिखाते हैं इसका क्लस्टर। तो सबसे बेस वेरिएंट से ही आपको फुली डिजिटल क्लस्टर यहाँ पे दिया जाता है। एक तरफ आरपी मीटर है, एक तरफ स्पीडोमीटर है, बीच में एमआईडी है, जिसके अंदर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है। इसका बटन आपको मिलता है स्टीयरिंग के ऊपर। यहाँ से आप trip A, trip B, mileage, range और इसके अंदर यूरिया का लेवल भी दिखाता है बिकॉज ये डीजल वेरिएंट है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। सारी चेक लाइट्स हैं। नीचे साइड में देखेंगे तो फ्यूल गेज और इंजन टेम्परेचर शो करता है। बाकी स्टीयरिंग आपको ऐसा कुछ मिलेगा। सेंटर में किया की ब्रांडिंग, किया का लोगो है। इधर आपको कोई कंट्रोल नहीं मिलेंगे एंड इधर आपको एमआईडी के कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे वाइपर और इधर आपको दिए गए हेडलैम्प के सारे कंट्रोल्स। बाकी एडजस्टमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे आपको लीवर मिलता है जिसके थ्रू आप अपने स्टीयरिंग को टिल्ट ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हो। ये तो गई स्टीयरिंग के बाद। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो भाई यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं मिल रहा है, आपको बाहर से लगवाना पड़ेगा। यहाँ पे हैजार्ड का स्विच है, एसी के वेंट्स हैं, मैनुअल एसी के सारे कंट्रोल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। बाकी टॉप में भाई ऑटोमेटिक एसी मिलेगा। यहाँ पे 12 बोल्ट का चार्जिंग आउटलेट, बगल में टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट। यहाँ पे आपको six speed manual transmission, manual hand brake, यहाँ पे दो कप होल्डर, ये इसका आर्मरेस्ट, ये काफ़ी डीप है, मतलब यहाँ पे स्टोरेज आपको काफ़ी अच्छा सा मिलता है। एंड ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो ग्लव बॉक्स के अंदर भी आपको काफ़ी अच्छा सा स्पेस मिल जाएगा। ऊपर देखेंगे तो manual day night I R V M है, यहाँ पे सन ग्लास होल्डर, यहाँ पे लाइट के सारे कंट्रोल जो कि हेलोजन में रहने वाली है। सनवाइजर्स की बात की जाए तो को ड्राइवर साइड आपको मिरर देखने को मिलता है। अगर ड्राइवर साइड की बात की जाए तो यहाँ पे नहीं दिया जा रहा है। विजिबिलिटी की बात की जाए तो वो भी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बम्पर टू बम्पर आप इसको ड्राइव कर पाएंगे ट्रैफिक में। सेफ्टी के लिए आपको यहाँ पे सिक्स एयरबैग दिए जा रहे हैं। ये तो हो गई पूरे इंटीरियर की बात। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करेंगे, बात करेंगे इंजन स्पेक्स, सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसके अंदर आपको तीन तरह के इंजन ऑप्शन देखने को मिलते हैं। 1.5 लीटर का पेट्रोल, 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और 1.5 लीटर का डीजल इंजन। अभी आप देख रहे हैं 1.5 लीटर डीजल को 115 bhp की पावर और 250 एनएम का टॉर्क निकालता है। आराम से भाई आप 20 से 21 तक का माइलेज से निकाल सकते हैं डीजल के अंदर। Manual, Imt, Dct, Ivt, automatic, ये सारे ट्रांसमिशन आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन सबसे बेस में आपको सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन ही मिलता है। अब बात करते हैं मेन चीज़ इसकी प्राइसिंग की। तो अभी आप देख रहे हैं HTE variant को पेट्रोल में परचेस करेंगे तो दस लाख नब्बे हज़ार एक्स शोरूम और बारह लाख पैंसठ हज़ार रुपये की ऑन रोड लखनऊ पड़ेगी। डीजल में लेंगे जो कि आपके सामने खड़ी है, बारह लाख पैंतीस हज़ार एक्स शोरूम और लगभग चौदह लाख तीस हज़ार रुपये के ऑन रोड लखनऊ पड़ने वाली है। तो ये थी भाई Kia Seltos सारी डिटेल, सारे प्राइसेस मैंने आपको बता दिया। कैसे लगे आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। And special thanks to KIA BALAJI Telibagh Lucknow, जिन्होंने मुझे इसे कवर करने का मौका दिया। तो deal any Kia cars, visit this showroom. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।